नमस्कार दोस्तों, anoop study zone में आपका स्वागत है। आज है तीन मई और तीन मई को जितने भी current affairs एमसीक्यू के रूप में होंगे उनको हम लोग देखेंगे। तो चलिए बिना देर किए आज का करंट अफेयर यह सेशन स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, किसान सभा ऐप किसने लॉन्च किया है? तो यह लॉन्च किया गया है केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान के द्वारा। ठीक है, यह एप्लीकेशन कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण जो भी लॉकडाउन हुआ है उसके दौरान देश के दूर दराज इलाकों के जो भी आपूर्ति होंगी और माल परिवहन संबंधी जो भी प्रणाली होगी किसानों को जोड़ने के लिए शुरू किया गया है। ठीक है, तो केंद्रीय कृषि और कल्याण किसान कल्याण मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, हाल ही में सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय के सचिव का पदभार किसने ग्रहण किया है? तो यह ग्रहण किया है अरविंद कुमार शर्मा ने। ऑप्शन नंबर दो, अरविंद कुमार शर्मा ने सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय के सचिव का पदभार ग्रहण कर लिया है। उनकी नियुक्ति को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता वाली कैबिनेट की नियुक्ति समिति द्वारा अनुमोदित किया गया था और इससे पहले ये प्रधानमंत्री कार्यालय के मतलब पीएमओ के अतिरिक्त सचिव के रूप में कार्यरत थे। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, हाल ही में परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के सचिव का पदभार किसने संभाला है? यह संभाला है गिरधर अरमाने। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक सही है। गिरधर अरमाने ने सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के सचिव का पदभार संभाल लिया है। उनकी नियुक्ति की प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता वाली कैबिनेट की नियुक्ति समिति द्वारा अनुमति मिलने के बाद की गई है। उन्हें संजीव रंजन की जगह नियुक्त किया गया है, जिन्हें शिपिंग मंत्रालय में सचिव नियुक्त किया गया है। ठीक है, और केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है इतनी समय? नितिन जयराम गडकरी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, हाल ही में American Academy of Arts and Science की मानद सदस्य किसे चुना गया है? तो चुना गया है शोभना नरसिम्हन को। किसे चुना गया है? शोभना नरसिम्हन को। शोभना नरसिम्हन को अमेरिकी Academy of Arts and Sciences के लिए अंतर्राष्ट्रीय मानद सदस्य के रूप में चुना गया है। वह वर्तमान Jawaharlal Nehru Centre of Centre for Advance Scientific Research में सैद्धांतिक विज्ञान की प्रोफेसर हैं। उन्हें विज्ञान के क्षेत्र में उनके विशिष्ट कार्य के लिए सम्मानित किया गया है। उन्होंने नैनो मटेरियल्स के जो भी डिजाइन है उस पर महत्वपूर्ण काम किया है और जांच की कैसे आयाम में कमी लाने और आकार को छोटा करने से भौतिक गुणों पर प्रभाव पड़ता है, इसकी बहुत अच्छे से जांच की है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक कीटाणु शोधन मशीन किसने विकसित किया है? तो ये किया है सी एस I R के तहत सी एस I O. ठीक है, विज्ञान वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस I R के वैज्ञानिक उपकरण संगठन चंडीगढ़ ने एक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कीटाणु शोधन मशीन तैयार की है। इस नए तकनीकी को कोरोना महामारी से लड़ने के लिए प्रभावित जो भी कीटाणु शोधन और स्वच्छता को ध्यान में रखते हुए विकसित किया गया है। ठीक है, तो अब सी एस I R के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। सी एस I R के बारे में, यह जो है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के विविध क्षेत्रों में अग्रणी अनुसंधान विकास ज्ञानाधार के लिए एक वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद है। और पूरे भारत में इतनी समय अड़तीस अड़तीस राष्ट्रीय प्रयोगशाला और उनतालीस दूरस्थ केंद्र और तीन नए कॉम्प्लेक्स और पांच यूनिट के सक्रिय नेटवर्क हैं। ठीक है, इतनी समय सी एस I R की अनुसंधान एवं विकास का जो अनुभव है इसके लिए लगभग छियालीस सौ सक्रिय वैज्ञानिकों वैज्ञानिक हैं और आठ हजार वैज्ञानिक एवं तकनीकी कर्म मतलब उसमें कर्मकार हैं। ठीक है, और सी एस I R की बात करें तो यह हर एक क्षेत्र में कार्य करता है जि, जिसमें भी प्रौद्योगिकी की संभावनाएं होती हैं, जैसे रेडियो में, अंतरिक्ष में, महासागर में, भौत भूभौतिकी में, रसायन में, औषधि में, मतलब नैनो प्रौद्योगिकी में, पर्यावरण के क्षेत्र में, सूचना प्रौद्योगिकी तक के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में यह कार्य कर रहा है। ठीक है, यह सामाजिक प्रयासों प्रयासों से भी जो जुड़े क्षेत्र होते हैं उनमें भी अपनी महत्वपूर्ण प्रौद्योगिकी उपलब्ध कराता है, जैसे स्वास्थ्य हो, पेयजल हो, खाद्य, आवास, ऊर्जा, कृषि या फिर गैर कृषि क्षेत्र भी शामिल हो सकते हैं। ठीक है, तो यह था सी एस I R के बारे में कुछ जानकारी। सी एस I R मतलब ministry of science and technology, government of India. ठीक है, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय भारत सरकार के जनहित में होता है। तो अब नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। हाल ही में डेनिस गोल्डबर्ग का निधन हो गया, वह किस देश के थे? ठीक है, डेनिस गोल्डबर्ग रंग भेद के खिलाफ संघर्ष करने वाले ये एक प्रसिद्ध दक्षिण अफ्रीकी कार्यकर्ता डेनिस गोल्डबर्ग थे, इनका निधन हो गया है। तो ये दक्षिण अफ्रीका के थे। ठीक है, दक्षिण अफ्रीका राष्ट्रपति नेल्सन मंडेला के ये सहयोगी थे। उन्होंने दक्षिण अफ्रीकी मुक्ति संघर्ष में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
ये जो डेनिस गोल्डबर्ग थे ये रंगभेद के खिलाफ अच्छा खासा संघर्ष किया था इन्होंने। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। बीबी लाल इंडिया रीडिस्कवर्ड पुस्तक का विमोचन हाल ही में किसने किया? तो ये किया है केंद्रीय संस्कृति मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने। ऑप्शन नंबर दो, प्रहलाद सिंह पटेल ने। ठीक है, यह एक ई बुक है, ई बुक। ठीक है, यह ई बुक महान पुरातत्विक प्रोफेसर बीबी लाल के शताब्दी वर्षगांठ के अवसर पर लॉन्च की गई। Professor BB Lal India rediscovered पुस्तक जो इस यह जो शीर्षक है ई बुक को प्रोफेसर बीबी लाल शताब्दी समारोह समिति ने संस्कृति मंत्रालय के साथ मिलकर पूरा किया। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में वर्ल्ड टूना डे कब मनाया गया? वर्ल्ड टूना डे कब मनाया गया? यह मनाया गया दो मई को। वर्ल्ड टूना डे क्यों मनाया जाता है, किसके लिए मनाया जाता है, चलिए इसके बारे में भी जान लेते हैं। पहले तो ये जानते हैं कि ये टूना क्या है। टूना मछलियों की एक प्रजाति होती है जो कि अपने पोषक तत्वों और पर्यावरण संरक्षण के लिए मशहूर है। ठीक है, ये मछलियाँ ज़्यादातर कहाँ मिलती हैं? अटलांटिक, भारतीय और प्रशांत महासागरों में भी पाई जाती हैं। इसके अलावा भूमध्य सागर जो कि यूरोप और अफ्रीका के बीच में भूमध्य सागर है, उसमें भी टूना मछलियों की प्रजाति पाई जाती है और 40 से ज़्यादा प्रजातियाँ यहाँ पे पाई जाती है। ठीक है, वर्ल्ड टूना डे कब से मनाया जाने लगा है? वर्ल्ड टूना डे मनाया जाने लगा है 2 मई 2017 को पहली बार वर्ल्ड टूना डे मनाया गया था। क्यों मनाया जाता है वर्ल्ड टूना डे, चलिए इसके बारे में भी जानते हैं। टूना जो है मछलियों का जो अद्भुत गुणों के परिणाम स्वरूप इनकी मांग की वजह से, इनमें मांग क्यों है? क्योंकि इन मछलियों पर कई देश आर्थिक और पोषण संबंधी गुणों की वजह से काफ़ी हद तक निर्भर है, जिसके कारण इनकी हर जगह मांग बहुत ज़्यादा है। बढ़ती मांग की वजह से कहीं ये प्रजाति दुर्लभ न हो जाए, मतलब विलुप्त की श्रेणी में न जाए, इसलिए इन्हें बचाने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने दिसंबर 2016 में अपने संकल्प इकहत्तर बाई वन टू फोर में आधिकारिक तौर पर वर्ल्ड टूना डे का निरीक्षण करने के लिए मतदान किया। इसके बाद अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर 2 मई को वर्ल्ड टूना डे मनाया जाता है। ठीक है, क्यों मशहूर है टूना प्रजाति, देखते हैं। दोनों विकसित और विकास, जो भी विकसित देश हो या विकासशील देश हो, दोनों के लिए टूना और इसके जैसी जितनी भी प्रजातियां होती हैं आर्थिक रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं। यहाँ तक कि ये मछलियाँ भोजन का एक महत्वपूर्ण स्रोत होती हैं। गर्म खुर वाली ये मछलियाँ डॉल्फिन के साथ शार्क से भी बचाव के लिए टीम बनाने के लिए भी जानी जाती है। मतलब या फिर शार्क हो या फिर डॉल्फिन हो, डॉल्फिन के साथ जो भी ये एक टीम बनाकर उनके विरुद्ध कार्य करती हैं। इसलिए ये मछलियाँ जो कि बहुत महत्वपूर्ण होती हैं। इसके अलावा टूना मछलियों का मांस ओमेगा थ्री समृद्ध होता है। ठीक है, मछलियों में खनिज, प्रोटीन और विटामिन बी बारह जैसे पदार्थ भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। तो अब टूना प्रजाति के बारे में भी जान लेंगे। उससे पहले ये देखते हैं कि टूना प्रजाति के जो मशहूर है ये किस लिए था, हमने ये भी देख लिया। क्यों मनाया जाता है वर्ल्ड टूना डे, ये भी देख लिया। टूना क्या है, मछली की एक प्रजाति है, ये भी देख लिया। ठीक है, अब नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में पहले स्थान पर कौन सा देश है? आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में पहले स्थान पर कौन सा देश है? यह है ऑस्ट्रेलिया। पहले स्थान पर ऑस्ट्रेलिया हो गया है, हाल ही में हुआ है। उसके बाद दूसरे स्थान पर न्यूजीलैंड है और भारत तीसरे स्थान पे आ गया है। चौथे पर इंग्लैंड है। ठीक है, आपको बता दें कि पहले स्थान पर इससे पहले भारत था। तो चलिए जानते हैं कि भारत ने क्यों गंवाया अपना नंबर वन का स्थान। टेस्ट चैंपियनशिप लीग में छह सीरीज नौ टीमों के बीच खेली गई। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के बयान के मुताबिक भारत ने अपने स्थान इसलिए गंवाया क्योंकि 2016-17 में 12 टेस्ट जीत के रिकॉर्ड और एक टेस्ट हार को ताज़ा रैंकिंग से हटा दिया गया था। ठीक है, हटा दिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने 1 मई 2020 को ताज़ा टेस्ट टीम रैंकिंग जारी की है। भारत ने पहले स्थान का नंबर गंवा दिया है। भारतीय टीम ने अक्टूबर 2016 के बाद पहली बार टेस्ट रैंकिंग में नंबर स्थान वन का स्थान गंवाया है। भारत ने आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में अपना शीर्ष स्थान अब खो दिया है, अब वह तीसरे स्थान पर आ गया है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया, जो कि पहले स्थान पर आ गया है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। पुर्तगाली लीग 2020 कब से आयोजित की जाएगी? ठीक है, कब से आयोजित की जाएगी? इसके लिए हम देखते हैं, पुर्तगाली लीग 30 मई 2020 को फिर से शुरू होगी। पुर्तगाल की सरकार ने हाल ही में कहा कि देश की फुटबॉल लीग को 30 मई 2020 से फिर से शुरू करने की अनुमति दी जाएगी। कोरोना वायरस महामारी के कारण यह लीग बीच में ही रोक दी गई थी। पुर्तगाल के प्रधानमंत्री एंटोनियो कोस्टा ने हाल ही में लॉकडाउन के बाद योजनाओं का खुलासा किया और इस दौरान फुटबॉल लीग शुरू करने की भी घोषणा की। तो जब यह लीग होगा तो इसमें कोई भी दर्शक नहीं होंगे, यहाँ तक कि जो उसमें बॉय होते हैं वो भी नहीं होंगे। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर 30 मई एक सही हो जाएगा। ठीक है, तो आज से जितने भी इंपॉर्टेंट टॉप 10 प्रश्न बन सकते थे हमने उनको कवर कर लिया है। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।